आज से हम नई स्कीम लाए हैं, डेढ़ हजार रुपए accounts का है, दो हजार रुपए economics का है और ढाई हजार रुपए Business Studies का है।
टाइम दिया मैंने तुझ पे खूब करता अगर मैं उसको यूज क्लियर हो जाता मेरा I I M and I I T.
मजाक कर रहे थे।
मिल जाता छोटा सा जॉब जैसे नासा में कोई एस्ट्रोनॉट, जेल में भी होता तो अब तक हो जाता बरी।
सबसे बड़ी दुविधा सबसे पहले सॉल्व करने की जरूरत है और वो है हमारी Business Studies. सबसे ज्यादा प्रॉब्लम पता है कहां पे आती है कि Business Studies पढ़ तो लिया लेकिन Case Studies के अकॉर्डिंग लिखना क्या है। तो यार सबसे पहले वो पांच सवाल पूछने की बड़ी इच्छा होती है कि आखिर Business Studies एनसीईआरटी से पढ़ना सही है या नहीं। So my question is, is Business Studies NCERT really bad? सबसे पहला सवाल जो मेरे मन में आता है Business Studies को लेके, क्योंकि मैं भी काफी स्टूडेंट्स में जब डील करता हूं तो एक चीज बड़ा माइंड पे क्लिक करती है और वो ये है कि एनसीईआरटी होने के बावजूद, यानी cbse का स्पेसिफिक प्रिंटिंग प्रेस होने के बावजूद उसमें Case Studies आज भी मिसिंग है। यानी सबसे बड़ा इंपैक्ट क्या पड़ता है, इवन दो हम जब इतना कुछ उसके अंदर पढ़ लेते हैं, इतना कुछ उसके अंदर समझ लेते हैं, बट स्टिल सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह आती है कि हमें Case Studies को सॉल्व करना नहीं आता है, because NCERT के अंदर वो हर चैप्टर में जो दो चार आठ Case Studies होती हैं वो सफिशिएंट ही नहीं है। यानी अगर मुझे पूरे चैप्टर की जिस्ट आती भी है तो उसके बाद भी मेरी पढ़ाई तो इनसफिशिएंट हुई, सिर्फ एक कारण से, क्योंकि मेरे पास प्रॉपर Case Study सॉल्व करने के लिए है ही नहीं। ठीक है, अब यहां पे कई लोगों को लगेगा कि मैं एनसीईआरटी को अपोज कर रहा हूं, लेकिन एजेंडा यहां पे ये नहीं है। ये पता लगाना है कि हम और आप जैसे जो एवरेज लोग हैं जो Business Studies को डिटेल में पढ़ के अच्छा score करना चाहते हैं, मे बी एटीज को नाइंटीज में कन्वर्ट करना चाहते हैं और नाइंटीज को हंड्रेड्स में कन्वर्ट करना चाहते हैं, लेकिन हमेशा एक दिक्कत होती है कि यार वो जो ब्रैकेट है ना हमारा हमेशा का, उसी में अटके रह जाते हैं। काफी बच्चों को आपने प्रोग्रेस करते देखा होगा, लेकिन हम जैसे लोग अगर सत्तर ला रहे हैं, 100% की बात कर रहा हूं मैं, तो सत्तर ही ला रहे हैं, अस्सी परसेंट आ रहे हैं अगर हमारे तो अस्सी परसेंट ही आ रहे हैं। ओवरऑल हमारी स्कोरिंग जो है वो इफेक्ट हो रही है। यहीं से मेरा सेकंड पॉइंट चालू होता है Business Studies को लेके, और वो ये है, is the content enough in Business Studies? यानी क्या हुआ, Business Studies को मैंने उठाया, मैंने पढ़ना चालू किया, सब कुछ बहुत प्रिसाइज दिया हुआ है। ठीक है, मैं समझता हूं सारे टीचर्स आज के टाइम पे फोकस करते हैं कि बेटा एनसीईआरटी से पढ़, बेटा एनसीईआरटी से पढ़। उनका भी एजेंडा गलत नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं वो गलत भी है। मैं दोनों चीजें समझाऊंगा वो गलत क्यों है। क्योंकि अगर आप सिर्फ एनसीईआरटी पे स्टिक करोगे तो वो जो स्पेसिफिक लैंग्वेज है, I know काफी लोग ऐसे हैं जो रट्टाफिकेशन में, भारतवर्ष है ना, तो रट्टाफिकेशन में काफी लोग माहिर होते हैं, वो Business Studies को घोल के पी जाएंगे। लेकिन अल्टीमेटली यहां पे मैं उस क्राउड की बात कर रहा हूं जो एवरेज स्टूडेंट है, जिसके लिए एनसीईआरटी को घोल के पीना आसान नहीं है। यानी वो लोग चाह के भी वो एनसीईआरटी को वर्ड टू वर्ड मेमोराइज नहीं कर सकते हैं। यानी जब भी आप Business Studies उठाते हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको वर्ड टू वर्ड सारी चीजें याद करना है। यानी अगर आप किसी और बुक से भी, किसी रिफ्रेशर से पढ़ते हो और टेक्निकल लैंग्वेज में लिखते हो तो अल्टीमेटली रिजल्ट वही आना है, आप भी अच्छा score कर सकते हो अगर आप चीजों को समझ के, ध्यान देना, टेक्निकल लैंग्वेज में लिखना जानते हो। सो, मेरी बात यहां पे क्लियर है, अगर आप घोल के पीने में मास्टर हो, अगर आप एवरेज स्टूडेंट होके सारी चीजें ग्रास्प कर सकते हो, रट्टाफिकेशन कर सकते हो, definitely go for NCERT. But अगर आप लर्नर हो, अगर आप पैशनेट हो commerce को लेके और आप चाहते हो कि वो एक्चुअल नॉलेज ग्रास्प करो, तो अगेन एनसीईआरटी is insufficient, उसके अंदर उतना कंटेंट नहीं है, उतना एलैबोरेट नहीं किया हुआ है जो आप डिटेल में जाके उसमें पढ़ सको। हाँ, वो आपको marks दिलाएगा, हाँ वो आपको 90% अबव भी पहुंचाएगा, बिल्कुल पहुंचाएगा, लेकिन अल्टीमेटली चीज कहां पे जाके रिस्ट्रिक्ट हो जाती है कि क्या आपको वो घोट के पीना आता है। सो, तीसरा सवाल यह है कि अगर एनसीईआरटी हम पढ़ते भी हैं तो why we are not able to score. बहुत सिंपल सा आंसर है, एनसीईआरटी में कंटेंट पढ़ लिया, रट लिया, लेकिन उसको उगले कहां, उल्टी कहां करें। अल्टीमेटली Business Studies का आज के टाइम पे जो पेपर बनता है वो Case Studies बेस्ड होता है, यानी लॉजिकल रीजनिंग जिसे हम बोलते हैं, जिसमें आपको माइंड प्रोसेस, थॉट प्रोसेस होना चाहिए, आप चीजों को सोचोगे तब करोगे, वो चीज आप एक बैलेंस नहीं बिठा पाते हो, because NCERT तो पढ़ के बैठ गए, लेकिन Case Studies कहां से लाएं, Case Studies कैसे करें। यानी जो अभी तक आपका रट्टाफिकेशन आपके एडवांटेज में काम कर रहा था वही अब डिसएडवांटेज में आ जाएगा, और सिर्फ एक छोटा सा कारण है, और वो ये है कि आप अल्टीमेटली रट तो रहे हो लेकिन लॉजिकल थिंकिंग ना होने के कारण आप उसे केस स्टडी से रिलेट नहीं कर पा रहे। यार वो क्वेश्चन ऑर्गेनाइजिंग का था, नहीं यार उसका आंसर तो प्लानिंग होना चाहिए था। भाई मैं तो स्टाफिंग लिख के आया हूं यार, <laughs> मेरे को तो लगा economics का क्वेश्चन आ गया था। ये प्रॉब्लम्स आप फेस करते हो जब भी Case Studies देखते हो, और उसका सिर्फ एक बहुत बेसिक सा रीजन है, आपकी लॉजिकल थिंकिंग एनसीईआरटी खत्म कर रहा है, क्योंकि आपके माइंड में भरा जा रहा है जैसा एनसीईआरटी में लिखा है वर्ड टू वर्ड पढ़ो और उल्टी कर दो। लेकिन उसके लिए Case Studies को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है।
Smoke weed every day.
So ultimately बात तो वहीं आके रुक गई कि आपको वो लॉजिकल रीजनिंग आनी चाहिए, और वो तभी तो आएगी जब आप चीजों को सोचना चालू करोगे। तो मैं यही बोलना चाहता हूं, अगर आपके स्कूल में टीचर फोर्स करते हैं एनसीईआरटी के लिए तो उनका सिंपल थॉट प्रोसेस है, उनका यह कहना है कि एटलीस्ट आप मिनिमम तो score करो। ऐसा नहीं है कि आपके टीचर्स नहीं चाहेंगे कि आप अच्छा score करो, लेकिन अल्टीमेटली उनका यह एजेंडा होता है कि जो मैक्सिमम क्राउड है उसका एवरेज सुधरना चाहिए, जो कि एनसीईआरटी के थ्रू बहुत हेल्पफुल है, बहुत आसानी से किया जा सकता है। लेकिन अगेन मेरा मकसद अलग है। मेरा मकसद है कि अगर आप मिनिमम भी score कर रहे हो तो उसको मैक्सिमाइज कैसे करो। इसी पे आता है हमारा fourth point, do refreshers are a must? Exactly, but again along with the NCERT. मतलब रिफ्रेशर, यहां पे मैं किसी रिफ्रेशर को प्रमोट नहीं कर रहा, किसी पब्लिकेशन हाउस को प्रमोट नहीं कर रहा, मैं आपको एक सिंपल सा एक आइडिया बता रहा हूं। एनसीईआरटी को रखो, साथ में एक रिफ्रेशर को रखो और अपना थॉट प्रोसेस जो है वो इनकलकेट होने दो, यानी ग्रो होने दो, ताकि आपको समझ में आ सके कि आपको वाकई में अपनी तैयारी कैसे करनी है।
प्लानिंग स्पेसिफिकली क्या होता है, ऑर्गेनाइजिंग स्पेसिफिकली क्या होता है, दोनों में डिफरेंशिएशन क्या है, कौन सी केस स्टडी किस तरीके से प्लानिंग और ऑर्गेनाइजिंग को डिफरेंशिएट करती है। दोनों में कहीं ना कहीं एंड मोमेंट पे जाके कंफ्यूजन्स होते हैं, स्पेशली प्लानिंग और कंट्रोलिंग जैसे चैप्टर में। ये चीजें refreshers by the way of majority of case studies आपकी सॉल्व कर सकती हैं। एनसीईआरटी बगल में रहेगी तो पता रहेगा कि CBSE किस पर्टिकुलर टॉपिक से Case Studies उठा के आपसे पूछ सकते हैं। Last thing, can refreshers provide us the guarantee to score maximum? It is totally up to you. आप जितना पढ़ोगे, जितना खुद को एक्सप्लोर करोगे in the field of Business Studies, in the subject Business Studies, आपके लिए बेनिफिशियल है। आप उस रिजल्ट तक क्लोज होते चले जाओगे। ठीक है, हो सकता है मे बी आपको स्कूल में उतना रिजल्ट नहीं दिखे, लेकिन मैं इस चीज की 100% गारंटी लेता हूं कि आपको अपनी थिंकिंग में, अपने थॉट प्रोसेस में इंप्रूवमेंट दिखेगा। जो टीचर्स रिलेक्टेंट हो चुके हैं आज के टाइम में कि Business Studies की लैंग्वेज ही चाहिए जो एनसीईआरटी में लिखी हुई है, वो आपको marks नहीं देंगे। आप कुछ भी कर लो, आपको वहां पे एनसीईआरटी लैंग्वेज ही लिखनी पड़ेगी। लेकिन बिलीव मी, जैसे ही बोर्ड एग्जाम्स आएंगे और आप बोर्ड में अपने हिसाब से उन टेक्निकल टर्म्स में लिख के आओगे, आप सही गैस कर पाओगे कि आपको एक्चुअल आंसर केस स्टडी का क्या देना था। वहां पे आपकी जीत होगी, क्योंकि वहां पे आपने अपना आंसर लिख पाए, क्योंकि आप ये समझ पाए कि केस स्टडी किस पर्टिकुलर चैप्टर से आई थी और आपसे क्या पूछ रही थी। तो ये यार हमारा छोटा सा सेशन था जिसमें हमें डिस्कस करना जरूरी था कि क्या एनसीईआरटी अकेले से आप 100% score कर सकते हो। बिल्कुल हाँ, अगर आप रट्टाफिकेशन जानते हो, सारी चीजें घोट के पीना जानते हो, बिल्कुल आप score कर पाओगे। हाँ, आप एक एक्सट्रीम तक पहुंच पाओगे। लेकिन अगेन अगर हम एज एन एवरेज स्टूडेंट चाहते हैं कि 90 एंड अबव परसेंट अगर लेकर आए Business Studies में, तो उसके लिए आपको अपना माइंडसेट चेंज करना पड़ेगा। अगर आपको लगता है कि आपके marks जितने आते थे एनसीईआरटी को दो बार पढ़ने के बाद, 400 बार पढ़ने के बाद भी उतने ही आ रहे हैं, तो अगेन आपको सोचना पड़ेगा कि आप कुछ गलत कर रहे हो। और उसके लिए सिर्फ एक तरीका है, कोई भी रिफ्रेशर उठाओ जो आपको पसंद है, Case Studies उठाओ, सॉल्व करना चालू करो और डिफरेंशिएट करना चालू करो कि किस तरीके से हर एक चैप्टर अपने आप में यूनिक है, अपने आप में अलग है। हो सकता है आपको किसी एक क्वेश्चन में गलती से गेस वर्क करना पड़ भी जाए, तो आपकी लॉजिकल रीजनिंग आपके साथ रहेगी एंड मैं श्योरिटी से कह सकता हूं कि आप वो गेस सही करोगे, क्योंकि आप दिमाग से सोच रहे हो, रट्टाफिकेशन से नहीं। Thank you so much for letting us grow this much, this bigger. Commerce Baba is a family of 150k subscribers now. आप लोगों की बदौलत आज हमारे पास मेंबरशिप बटन आ चुका है। अगर आप हमारे चैनल पे इस वीडियो के नीचे देखेंगे तो सब्सक्राइब के बगल में एक ज्वाइन बटन दिया हुआ है। जो लोग वाकई में Commerce Baba के लिए डेडिकेशन दिखाना चाहते हैं वो इस पर्टिकुलर ज्वाइन बटन को हिट करके हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। मेंबरशिप बटन के थ्रू आपको कुछ स्पेशल फीचर्स मिलेंगे Commerce Baba के अंदर, जैसे हम लाइव इंटरेक्शन करेंगे, यानी मैं लाइव आऊंगा आपके लिए और हम आपके डाउट सॉल्व करेंगे। मैं आपके साथ प्रैक्टिस पेपर्स डिस्कस करूंगा, आपको सैंपल पेपर्स प्रोवाइड करूंगा एंड जो मेरे खुद के प्रिपेयर्ड नोट्स हैं वो आप तक पहुंचेंगे हमारी टीम Commerce Baba के through. So again if you want to support team Commerce Baba, join button दिया हुआ है सब्सक्राइब बटन के बगल में, आप ज्वाइन कर सकते हैं टीम Commerce Baba को एंड पार्ट बन सकते हैं Commerce Baba फैमिली के। तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से धन्यवाद।
ऐसा होगा इसकी पहले से ही आशंका। ना होती तू इतनी रूड, ना होता गंदा एटीट्यूड। बचपन में मम्मी ने बस दी होती एक चमाट।